हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है आर के CLASSES यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे रुचि interest की। इस वीडियो के अंदर हम इसका कंसेप्ट जानेंगे, इसका Meaning देखेंगे, इसकी Types, Characterstics और फैक्टर देखेंगे जो अफेक्ट करते हैं रुचि को। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं रुचि का प्रत्यय। हर व्यक्ति की कोई ना कोई रुचि ज़रूर होती है और इन्हीं रुचियों के आधार पर व्यक्ति किसी काम को पसंद करता है या नापसंद करता है। रुचियों के कारण ही हम किसी काम को पसंद या नापसंद करते हैं। अब जैसे मैं आपको टीच कर रहा हूँ तो मेरा interest है पढ़ाने में, मुझे अच्छा लगता है पढ़ाना, इसलिए मैं यूट्यूब पर वीडियो बनाकर डालता हूँ। इन्हीं रुचियों के कारण व्यक्ति क्रिया आदि को पसंद करता है या उसे अधिमान देता है। अधिमान बोलते हैं हम प्रेफरेंस को, प्राथमिकता को। तो रुचियों के कारण ही हम किसी काम को प्रेफरेंस देते हैं। अब यदि हम शिक्षा का क्षेत्र देखते हैं तो वहाँ पर रुचि को ही केंद्र बिंदु माना गया है। अब यदि बच्चे की रुचि ही नहीं होगी पढ़ने में तो बच्चा नहीं पढ़ेगा। इसके अलावा क्या होता है, ध्यान और रुचि दोनों में संबंध होता है। जब तक हमारा ध्यान नहीं होगा किसी चीज़ पर, हमारी रुचि नहीं हो सकती। तो रुचि के लिए ध्यान का होना बहुत ज़रूरी है, ये दोनों आपस में संबंधित हैं। पर ध्यान के लिए रुचि का होना ये ज़रूरी नहीं है। कई बार हमारा ध्यान न चाहते हुए भी किसी चीज़ के ऊपर चला जाता है। तो रुचि के लिए ध्यान क्या है, बहुत ज़रूरी है। हर व्यक्ति सामाजिक, राजनीतिक या धार्मिक मामलों के प्रति विभिन्न प्रकार से अपनी प्रक्रिया देते हैं। अब हर व्यक्ति की अलग-अलग रुचि होती है। तो यदि सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक मामले हैं, हर व्यक्ति के अपने अपने जीवन के उद्देश्य होते हैं। जीवन काल में व्यक्ति को विभिन्न अनुभव प्राप्त होते हैं और इन्हीं अनुभव के आधार पर रुचियों का विकास होता है। देखिए, हर आदमी के अपने अपने उद्देश्य होते हैं। अब आप पढ़ रहे हैं, आपका भी कुछ उद्देश्य है, जॉब पाना या नॉलेज लेना, कुछ भी आपका उद्देश्य हो सकता है। और उन्हीं उद्देश्यों के आधार पर जो है रुचियां होती हैं जो हमारी, उनका विकास होता है।
आगे देखते हैं, रुचियाँ आयु के साथ साथ बदलती रहती हैं। हमारी उम्र के साथ साथ रुचियाँ बदलती रहती हैं। छोटे बच्चे होते हैं उनमें बड़ी जल्दी जल्दी से बदलती है, तीव्रता से रुचियाँ बदलती हैं। फिर जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है रुचियों में क्या होता है, इनके अंदर स्थायित्व आ जाता है, धीरे धीरे ये स्थायी होने लग जाती है। रुचियाँ क्या होती हैं और विभिन्न पक्ष क्या होते हैं इसके, अब हम लोग इनको जानते हैं। तो हमने कंसेप्ट देखा है, अब हम बात करेंगे इसकी Meaning की, इसका क्या अर्थ होता है। रुचि जो है अंग्रेजी के interest शब्द का हिंदी में ट्रांसलेशन है। और जो interest शब्द है ये लैटिन भाषा के शब्द से बना है, interest से। इसका क्या मतलब होता है, इसके तीन मतलब होते हैं। इसका मतलब होता है अंतर स्थापित करना, महत्वपूर्ण होना, लगाव होना। अब रुचियों के द्वारा ही हम लोग अंतर स्थापित करते हैं। मान लो दो चीज़ें हैं, उनमें क्या डिफरेंस है, हम लोग अपने अपने रुचि के हिसाब से देखते हैं। रुचि के कारण ही हम किसी चीज़ को महत्व देते हैं और रुचि जब होती है तभी हमें किसी चीज़ से लगाव होता है। इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि रुचि के द्वारा उद्दीपक में भिन्नता, महत्ता, लगाव स्थापित किया जाता है। उद्दीपक हम बोलते हैं स्टिमुलस को, जिससे हम लोग प्रभावित हो या जो चीज़ हमें उकसाए। अब यदि किसी चीज़ में हमारी रुचि होगी तो हमें उससे लगाव होगा, हमें उसकी महत्ता का पता होगा, हम अलग-अलग चीज़ों में से अपनी रुचि की चीज़ जो है वो निकाल सकते हैं। अब किसी भी व्यक्ति के निरंतर व्यवहार के लिए उसकी रुचियाँ ही उत्तरदायी होती है। जो हमारा बिहेव होता है वो रुचि पर ही आधारित होता है। रुचि क्या होती है, एक अभिप्रेरक शक्ति, एक मोटिवेटेड पावर होती है, ठीक है, जो एकाग्र प्रयास को पैदा करती है। जो कंसंट्रेटेड एफर्ट होते हैं उनको पैदा करती है, स्थिर रखती है और उनको नियमित बनाती है। इसके बाद देखिए, किसी भी व्यक्ति के निरंतर व्यवहार के लिए उसकी रुचियाँ उत्तरदायी होती हैं, ये हमने पढ़ लिया है। अब हम एक डेफिनेशन देखते हैं, दो तीन देखेंगे यहाँ पर, आपको कोई भी इजी लगे वो आप उस अपने एग्ज़ाम में लिख सकते हैं या आप उसको याद कर सकते हैं। पहली है मैकडूगल की। इन्होंने क्या कहा है, रुचि एक व्यक्ति का स्थिर गुण है। एक लाइन की डेफिनेशन है बस, रुचि एक व्यक्ति का स्थिर गुण है।
इसके बाद आगे है सहारी और टेलफोर्ड के अनुसार रुचि पदार्थ के प्रति अनुकूल व्यवहार है। रुचि पदार्थ के प्रति अनुकूल व्यवहार है। फिर है विलियम जेम्स के अनुसार चयनित जागरूकता या ध्यान है जो किसी संपूर्ण अनुभव में से अर्थ पैदा करता है। अब हम चुनते ही है ना अपनी रुचि के हिसाब से और फिर ध्यान भी लगाते हैं। तो चयनित जागरूकता या ध्यान है जो किसी के संपूर्ण अनुभवों में से अर्थ पैदा करता है। ये है जेम्स सॉरी विलियम जेम्स के अकॉर्डिंग। अब बर्डी के अनुसार क्या है, रुचि वे कारक हैं जो किसी व्यक्ति की किसी पदार्थ, व्यक्ति या क्रिया की ओर आकर्षित करते हैं या अनाकर्षित करते हैं। मतलब हमारा अट्रैक्शन होगा किसी चीज़ की तरफ या उल्टा भी हो सकता है। तो पदार्थ, वस्तु, क्रिया, इन सब की तरफ अट्रैक्शन या रिपल्शन होगा हमारा। फिर आगे नेक्स्ट है बी एन झा के अनुसार रुचि यह स्थिति मानसिक संस्थान है जो कार्य चालू रखकर ध्यान को लगातार बनाए रखता है। तो इन्होंने एक मानसिक संस्थान कहा है जो काम को चालू रखेगा और ध्यान को बनाए रखेगा। इसके बाद आगे देखते हैं Types ऑफ interest, रुचि के कितने प्रकार होते हैं। यदि हम सामान्य तौर पर देखें तो इनके तीन प्रकार होते हैं। इसके अलावा और भी प्रकार होते हैं, जैसे सुपर है, सुपर ने चार तरह की रुचि बताई है, उसको हम लोग किसी और वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। अब यदि हम मेनली देखते हैं तो तीन तरह की रुचियां होती हैं, जन्मजात, अर्जित और गुणात्मक दृष्टि से रुचियां। जन्मजात वे होती हैं जो जन्म से ही हमारे अंदर होती हैं, अर्जित होती है जिनको हम अपने समाज से, वातावरण से एक्वायर करते हैं, अर्जित करते हैं। तीसरी होती है गुणात्मक रुचियां। गुना गुणात्मक दृष्टि से मतलब हमारे अंदर कोई क्वालिटी है और उससे फिर हमारे अंदर रुचि हो गई है, वो होती है गुणात्मक दृष्टि से रुचियां। सबसे पहले बात करते हैं जन्मजात रुचियों की। जन्मजात रुचियों को दूसरा नाम है इसका प्राकृतिक रुचियां, तो इनको हम लोग प्राकृतिक रुचियां भी कहते हैं। इन रुचियों का जो आधार होता है वो मूल प्रवृत्तियां होती हैं। हमारे अंदर जो जन्म से मूल प्रवृत्तियां होती हैं वो इनका आधार होती हैं जन्मजात रुचियों का। जैसे गाने में रुचि, बच्चों की खेल में रुचि, भूखे व्यक्तियों की भोजन में रुचि, माँ की संतान के प्रति रुचि। अब कोई आदमी मान लो भूखा है, प्यासा है, तो उसकी रुचि खाने पीने में होगी। माँ है कोई, उसकी रुचि होगी अपने संतान के उसमें रुचि होगी, बच्चों की खेलने में रुचि होगी। तो ये सारी की सारी नेचुरल चीज़ें हैं, इसीलिए इनको प्राकृतिक रुचि भी कहते हैं। दूसरी है अर्जित रुचियाँ, एक्वायर्ड interest. वे रुचियाँ इसके अंदर आएंगी जो आदतें, आदतों, मनोभाव, सेंटिमेंट्स, हीन भाव, आचरण तथा आचर आदर्शों द्वारा ग्रहण की जाती है। मतलब जिनको हम अपनी आदत, मनोभाव, आचरण, आदर्श इनसे ग्रहण करते हैं, वे रुचियाँ होती हैं अर्जित रुचियाँ। इस प्रकार की रुचियाँ प्राकृतिक अथवा जन्मजात रुचियों द्वारा उत्पन्न होती है। इनका जो बेस होता है या जिससे उत्पन्न होती हैं, वो पहले वाली जो रुचि है हमारी जन्मजात रुचियाँ, उन्हीं के कारण ये उत्पन्न होती हैं। इस रुचि के कारण व्यक्ति विशिष्ट कार्य में कौशल अर्जित करता है। अब जैसे आपने मैकेनिक देखा होगा, अब मैकेनिक क्या करता है, रुचियाँ अर्जित करता है, उसके अंदर स्किल डेवलपमेंट होती है ना, स्किल डेवलप। मान लो कोई मैकेनिक है, वो हाथ लाकर मशीन के अंदर कमी बता देता है कि इसके अंदर ये कमी है, तो उसने क्या किया, उसकी ट्रेनिंग ली है या उसका काम सीखा उस तरह का, तो उसने वो चीज़ें अर्जित की हैं, एक्वायर की हैं। तीसरी है गुणात्मक दृष्टि से रुचियाँ, interest from quality view point. गुणात्मक दृष्टि से रुचियाँ निम्न प्रकार की हैं: सामाजिक रुचियाँ, व्यावसायिक रुचियाँ, वैज्ञानिक रुचियाँ, साहित्यिक रुचियाँ, संगीत संबंधी रुचियाँ, कलात्मक रुचियाँ, व्यापारिक, गणित संबंधी, लिपिक रचनाएं। अब गुणात्मक क्वालिटी मतलब जिस आदमी के अंदर जिस तरह की क्वालिटी होती है उसी से रिलेटेड उसके अंदर रुचि होती है। किसी की देखिए कोई बिजनेस में रुचि होती है, किसी की कला में, किसी की संगीत में होती है, या कोई जो है सामाजिक कार्य करता है जैसे वेलफेयर वगैरह ये काम होती है। तो इस तरह से रिलेटेड जो रुचियाँ होती हैं वे होती हैं गुणात्मक दृष्टि से रुचियाँ। अब हम लोग इसकी करैक्टरिस्टिक्स देखते हैं, क्या इसकी विशेषताएं होती हैं। सभी रुचियों की कुछ विशेषताएं होती हैं जो कि उपरोक्त परिभाषाओं के माध्यम से सामने आती हैं और ये विशेषताएं निम्नलिखित हैं। पहली है जैसे रुचियां जन्मजात भी हो सकती हैं और इनको अर्जित भी किया जा सकता है, दोनों टाइप की हो सकती हैं। रुचियों का संबंध वर्तमान और भूतकाल दोनों से होता है। यहाँ पर भूतकाल और लिख लेना, जो हमारा पास्ट है और जो प्रेजेंट है उससे रिलेटेड होती हैं रुचियाँ। और इमोशनल एटीट्यूड ये होती हैं और इनको हम लोग प्रवृत्तियाँ इंस्टिंक्ट्स ही इनको कहते हैं। इसके बाद आगे है अधिगम और रुचि में गहरा संबंध होता है। जब तक देखिए बच्चे की रुचि ही नहीं होगी तब तक लर्निंग या अधिगम नहीं हो सकता। इन दोनों के अंदर क्या है, संबंध है। रुचियां स्थायी नहीं होती। देखिए शुरुआत में तो बच्चा जो होता है बहुत तीव्रता से उसकी रुचियां बदलती हैं, फिर प्रौढ़ अवस्था तक पहुंचते पहुंचते इनमें व्यापक परिवर्तन होने लग जाते हैं। कुछ रुचियां आयु के साथ साथ देखिए फिर धीरे धीरे क्या होता है, इनमें स्थायित्व आ जाता है, उम्र के साथ साथ बदलती रहती हैं और जो है ये परिवर्तन इनमें होता रहता है। रुचियां अवसरों और सामानिक सामाजिक मूल्यांकन का परिणाम है। हमको कितने मौके मिलते हैं या कैसा हमारा सामाजिक मूल्यांकन हुआ है, इसके ऊपर जो है डिपेंड करते हैं, इनका परिणाम है। अब सुपर के अनुसार रुचियां वंशानुक्रमित अभिरुचियों, नलिका विहीन कारकों में अंतःक्रिया का परिणाम है। मतलब जो हमारा हमारी वंशानुक्रमित अभिरुचियां हैं, अभिरुचि को आपको पता होगा हमारे अंदर जन्म से कुछ क्षमताएं होती हैं, उनको अभिरुचि कहते हैं। और जो नलिका विहीन कारक हैं उनके साथ जो अंतःक्रिया होती है उनसे उन्हीं का परिणाम इसने सुपर ने इसको कहा है। आगे देखते हैं रुचि और ध्यान को अलग करना असंभव है। अब मैंने आपको बताया था इनमें घनिष्ठ संबंध है, जब तक ध्यान नहीं लगाएंगे हम किसी चीज़ के ऊपर तो तब तक रुचि नहीं हो सकती। तो जब रुचि होती है तभी हम किसी चीज़ के ऊपर ध्यान लगाते हैं। रुचि को हम लोग गुप्त ध्यान भी कह सकते हैं और ध्यान जो है इसका सक्रिय रूप है। रुचि हमारी आवश्यकता, इच्छा, लक्ष्य इन सबसे जुड़ी होती है। जब तक हमें ज़रूरत जब हमें ज़रूरत होती है, हमारी इच्छा होती है या हमारा कुछ लक्ष्य होता है, तभी हम लोग किसी चीज़ के प्रति अपनी रुचि दिखाते हैं। अब रुचि के अनुसार कार्य करने से अधिगम जो प्रक्रिया है, अब यदि हमारी किसी चीज़ में रुचि है तो वहाँ पर हम कुछ चीज़ सीख रहे हैं तो उसके अंदर सीखने के दौरान जितनी भी बाधाएँ आती हैं वो अपने आप ही दूर हो जाती हैं यदि हमें उस काम को करने में रुचि हमारी है। आगे है रुचि एक प्रकार की अभिप्रेरक शक्ति है जो व्यक्ति को ज्ञानात्मक, क्रियात्मक, भावात्मक की ओर प्रेरित करती है। C A P cognitive, affective, psychomotor. तो इन तीनों जो ये व्यवहार हैं इनकी ओर जो है प्रेरित करती है। फिर देखिए किसी भी वस्तु में रुचि होने के कारण हम उस वस्तु की उसी दृष्टिकोण से व्याख्या करते हैं, उसको अर्थ देते हैं। हमें जिस वस्तु में हमारी रुचि है ना तो हमारी सोच उसके प्रति उसी प्रकार से होगी और हम उसको उसी जो है उसको उसी के अनुसार हम उसको Meaning देंगे। रुचि हमें संतोष देती है। ऐसा तभी होता है जब रुचि के अनुसार कोई काम करता है। देखिए रुचि से हमें एक संतुष्टि मिलती है।
और रुचि के अनुसार हम लोग अपना काम करते हैं। वातावरण तथा वंशानुक्रम संबंधी कारक जो हैं रुचि को रूप देते हैं। अब जैसे हम वातावरण में रहेंगे उसी हिसाब से हमारी रुचियाँ होंगी, या जैसा हमारा वंश रहा है, वंश का भी इसके ऊपर असर पड़ता है। आगे है रुचि व्यवहार का गहरा संबंध होता है, बिल्कुल होता है। अब जिस तरह का मतलब जिस तरह की चीज़ों में हमारी रुचि होगी हम उसी तरह का व्यवहार करेंगे। फिर लैंगिक भिन्नता जो सेक्स डिफरेंस होता है, ये भी असर डालता है रुचि के ऊपर। अब लड़कों की अलग चीज़ों में रुचि होती है, लड़कियों की अलग में, तो सेक्स डिफरेंस भी जो असर डालता है। बुद्धि डालती है। अब एक पागल आदमी है तो और एक जो है सही समझदार आदमी है, तो उनकी रुचियां होगी, पागल आदमी की रुचि नहीं हो सकती। मतलब रुचि के लिए दिमाग का होना भी ज़रूरी है। बुद्धि जो है रुचि को प्रभावित करती है। अब जो बुद्धिमान होगा उसकी रुचि अलग होगी और एक पागल आदमी की अलग होगी, हो ही नहीं सकती उसकी, तो आप ऐसा भी कह सकते हैं। अब संस्कृति, अब हर धर्म की अलग अलग संस्कृति होती है, वो भी रुचि के ऊपर असर डालती है। अब हम लोग देखते हैं Factor Affecting Interest, कौन कौन से कारक हैं जो रुचि को प्रभावित करते हैं। तो यहाँ पर बुद्धि है, आयु, लिंग है, शारीरिक विकास आएगा यहाँ पर, फी वह कर लेना, विकास है, सामाजिक आर्थिक स्तर है। देखिए बुद्धि तो डालती ही है। अब एक सम क्लास में ही आप लोग देख सकते हैं, एक इंटेलिजेंट बच्चा है तो वो मुश्किल मुश्किल काम करना पसंद करेगा, उसको जो मुश्किल टास्क है वे अच्छे लगेंगे। और एक एवरेज या मंदबुद्धि बच्चा है वो आसान काम करेगा। तो बुद्धि का असर होता है interest में, क्योंकि interest उस बच्चे का वैसा ही होगा। आयु, छोटे बच्चे आप देखो बड़े देख लो, इन interest में आपको अंतर दिखेगा। लिंग के हिसाब से भी लड़के का अलग interest मिलेगा, लड़की का अलग interest. शारीरिक विकास भी है। अब किसी का फिजिकल डेवलपमेंट सही से नहीं हुआ, अब कोई दुबला पतला कमज़ोर आदमी है, उसका interest पहलवान बनने में नहीं हो सकता। मतलब शारीरिक विकास भी असर डालता है। सामाजिक आर्थिक स्तर बिल्कुल, अब मान लो बिल्कुल गरीब परिवार का बच्चा है तो उसका interest हो ही नहीं सकता बड़ी चीज़ों में। वो चाहे कि वही वो दुनिया का नंबर वन आदमी बनना, उसका interest है इन ऐसी चीज़ों में हो सकता है, या पायलट बनना हो या कुछ और। मतलब लेवल के हिसाब से ही बंदा सोचता है ना। बहुत ही कम लोग होते हैं जो थोड़ा सा हट के सोचते हैं। मतलब एक हम जनरली बात करते हैं तो जो हम सोशल इकोनॉमिकल लेवल होता है वो भी असर डालता है रुचि के ऊपर।
फिर आगे सांस्कृतिक वातावरण असर डालता है, इच्छाएँ आदर्श डालते हैं, स्कूल का जो करिकुलम है वो डालता है और व्यवसाय डालता है। इन सबको ये यहाँ पर आठ हेडिंग्स हैं, इनको हम लोग वन बाय वन करके डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहला कारक बुद्धि है, इंटेलिजेंस। बुद्धि और रुचि का सहसंबंध भी पाया गया है। तीव्र बुद्धि वाले बच्चे, यहाँ पर बच्चे कर लेना, उन कार्यों में अधिक रुचि लेते हैं जिनमें तर्क की अधिक आवश्यकता होती है, चिंतन जिनमें उनको ज़्यादा करना पड़ता है। अब कोई बच्चा मान लो इंटेलिजेंट है तो वो क्या करेगा, जिनमें लॉजिकल थिंकिंग वाले काम करेगा, जिसमें उसको सोचना पड़े या चिंतन लगे। अब मंद बुद्धि वाला बालक ऐसा करने योग्य नहीं होता। अब बुद्धि का जो स्तर है, जो आईक्यू होता है हमारा, वो प्रभावित करता है रुचि को। उच्च बुद्धि वाले जो बच्चे हैं उनको मुश्किल काम करना में भी आनंद आता है उनको, और जो आम काम है, नॉर्मली जो काम है, वे जो जिनकी बुद्धि ज़्यादा होती है उनको उनमें मज़ा ही नहीं आता, उनको असंतोष लगता है और वो उस तरह के जो काम उनको त्यागते हैं। अब देखिए लेविस और मैकी, इन्होंने क्या कहा है, श्रेष्ठ बुद्धि वाले और मंद बुद्धि वाले बच्चों की रुचियों के ऊपर इन्होंने अध्ययन किया है और इन्होंने पाया है कि श्रेष्ठ बुद्धि वाले वाले आएगा यहाँ पर बालकों की जो रुचियां हैं उनमें अधिक विविधता थी, उनमें पढ़ने की रुचि अत्यधिक थी। श्रेष्ठ बुद्धि वाले बच्चों को जानवरों की कहानियों में जो है ज़्यादा रुचि पाई गई है। इसके बाद देखते हैं आयु और लिंग। रुचि जो होती है इनके विकास में अधिकतर अध्ययनों में लिंग संबंधी अंतर और आयु का प्रभाव भी स्पष्ट रूप से सामने आया है। लड़कियों में शारीरिक परिपक्वता लड़कों से पहले आ जाती है, इसके कारण लड़कियां सामाजिक गतिविधियों में ज़्यादा रुचि दिखाती हैं। अब उनका जब ये लगा लो आप शरीर जो है जल्दी ग्रोथ कर जाता है, तो सामाजिक जो सोशल एक्टिविटीज़ होती हैं उनमें ज़्यादा रुचि दिखाती हैं लड़कियां और शारीरिक काम को पसंद नहीं करती। सांस्कृतिक कारक भी योगदान करते हैं। अधिकतर संस्कृतियों में लड़कियों से अधिक से अधिक सामाजिक होने की अपेक्षा की जाती है। अब सांस्कृतिक कारक भी होते हैं, ठीक है। लड़कों से शारीरिक रूप से पाँच से सात वर्ष की आयु में बच्चे रेत से खेलना पसंद करते हैं, कल्पित काम में भाग लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपको कुल मिलाकर इतना आपको पता होना चाहिए कि आयु और लिंग के हिसाब से जो है ये मतलब दोनों कारक रुचियों के ऊपर असर डालते हैं। आयु के साथ साथ जो है रुचियां बदलती रहती है, इनमें परिवर्तन हो जाता है। लड़के और लड़कियों की जो रुचियां होती है उनमें डिफरेंस होता है।
अब देखिए वे खेल दल बनाते समय छोटे बच्चे देखिए आप, छोटे बच्चे जब होते हैं तो लड़के लड़कियाँ मिलकर खेलते हैं। फिर क्या होता है जब बड़े हो जाते हैं, मान लो दस साल के हो गए, तो वहाँ पर उनकी जो रुचियाँ परिवर्तन उनमें होने लग जाता है। इस आयु में लिंग के प्रति फिर बच्चे दस साल के बाद ये लगा लो सचेत हो जाते हैं। लड़के लड़कियों लड़कों के साथ खेलते हैं, लड़कियाँ लड़कियों के साथ खेलती हैं। लड़कियाँ परियों और पशुओं की कहानी में ज़्यादा interest लेते हैं, जबकि जो लड़के होते हैं वीरता, विज्ञान संबंधी कहानियों में interest लेते हैं। अब फिर पंद्रह वर्ष की आयु तक लड़कियाँ घर में खेलना पसंद करती हैं और लड़के घर से बाहर। इसके बाद आगे है शारीरिक विकास। शारीरिक विकास भी रुचि को प्रभावित करता है। अब बच्चा स्वस्थ होगा तो क्या करेगा बच्चा, जैसे जो फिजिकल एक्टिविटी है, क्रिकेट है, फुटबॉल, हॉकी, इस तरह के काम करना पसंद करेगा या इस तरह के खेल खेलना पसंद करेगा। अब बच्चा अस्वस्थ या कमज़ोर है तो जो बिना गति के काम होते हैं, जिनमें ज़्यादा भागदौड़ नहीं करनी पड़ती, इस तरह के खेल बच्चा खेलना पसंद करता है। शारीरिक विकास और रुचियों का जो संबंध है शैशवावस्था तथा प्रौढ़ावस्था में अधिक स्पष्ट रूप से देखने को मिलता है। बच्चा यहाँ पर खिलौने आएगा, ये खिलौने से तभी खेलना शुरू करता है जब उसकी मांसपेशियों के साथ, देखिए छोटा बच्चा है, अब खेलना शुरू कब करेगा, जब उसकी जो मसल्स हैं उसके साथ उसका कोऑर्डिनेशन हो जाएगा। तो जो शारीरिक विकास है वो भी असर डालता है। बच्चा स्वस्थ होगा तो फिजिकली जो एक्टिविटी है वे ज़्यादा करेगा, कमज़ोर होगा तो वे कम करेगा। आगे है सामाजिक आर्थिक स्तर। तो परिवार का सामाजिक आर्थिक स्तर जो होता है ये भी असर डालता है रुचियों के ऊपर। तो परिवार का आर्थिक स्तर उच्च होने से जो उसकी रुचियाँ हैं उनमें भी विकास होता है, या विकास में रुचियाँ, रुचियों के विकास में जो लेवल है सोशल सोशियो इकोनॉमिक लेवल, ये जो है सहायक होता है। आगे है सांस्कृतिक वातावरण, कल्चरल एनवायरनमेंट। सांस्कृतिक और सामाजिक ढांचा जिसमें बच्चा रहता है उसकी रुचियों का परिचायक होता है। अब देखिए सांस्कृतिक मतलब बच्चे के आसपास का वातावरण कैसा है। अब एक शहर का बच्चा है, एक गांव का बच्चा है, उनकी जो रुचियां होती हैं उनमें अंतर मिलता है। अब आप गांव का बच्चा देखिए, आजकल की मतलब आजकल तो मॉडर्न जमा ज़माना आ चुका है। वैसे हम आज भी नॉर्मली देखें शहर के बच्चे जैसे पब में जाते हैं या मॉल में जाते हैं, इस तरह की एक्टिविटी ज़्यादा करते हैं। अब ग्रामीण बच्चों की जो है इन इस इन तरह के कामों में रुचि नहीं होती।
नौ से बारह वर्ष की आयु के लड़के और लड़कियों का साक्षात्कार किया गया। देखिए, जो साइकोलॉजिस्ट हैं उन्होंने इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट किए हैं और उन्होंने डिफरेंस पाया है गांव के और शहर के बच्चे जो हैं उनकी रुचियों में। सिन्हा और निवास ने अध्ययन किया है और स्पष्ट होता है इससे कि परिवार की सामाजिक, यहाँ पर सांस्कृतिक लिख लेना, मतलब सामाजिक और सांस्कृतिक जो स्थिति होती है या वातावरण होता है, ये विकास को क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं। मतलब सांस्कृतिक वातावरण जो होता है परिवार का, वो असर डालता है किसके ऊपर, रुचियों के ऊपर। अब देखिए, सिनेमा देखने में जो रुचि है ग्रामीण बच्चों में कम पाई जाती है। अब गांव के बच्चे क्या करते हैं, शिकार, मछली पकड़ना, इस तरह के मतलब जो गांव से संबंधित काम है ये करना पसंद करते हैं। और इसके विपरीत हम इसके विपरीत देखते हैं तो सिनेमा वगैरह देखने में शहर के बच्चे रुचि दिखाते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि शहरी बच्चों की जो अभिव्यक्ति है उनको मतलब इनको अभिव्यक्ति के ज़्यादा मौके मिलते हैं शहर के बच्चों को। इसके बाद आगे देखते हैं इच्छाएं और आदर्श, विशेष एंड आइडियल। बच्चों की रुचियों पर उनकी इच्छाएं, आदर्शों का प्रभाव बहुत अधिक पड़ता है। विभिन्न अनुभवों का प्रभाव रुचियों का विकास करता है। ये अनुभव स्कूल द्वारा प्रभावित होते हैं। इस दृष्टि से स्कूल भी हमारे अनुभवों को प्रभावित करता है और रुचियां हमारी इससे प्रभावित होती है। अब हमारी क्या इच्छाएं हैं, अब मान लो एक बच्चे की इच्छा है कि उसको पायलट बनना है, ठीक है, तो उसकी रुचि पायलट से रिलेटेड जितने भी चीज़ें होंगी या आगे चलकर जो है वो उसी उस तरह के कामों में ही रुचि दिखाएगा। आदर्श का मतलब है आइडल है। हम लोग मान लो किसी को अपना आइडल मानते हैं, किसी डॉक्टर को, किसी साइंटिस्ट को, तो हम उसी तरह का बनना सोचते हैं, तो उसी तरह के कामों में जो हमारी रुचि हो जाती है। अब किसी के लिए कोई एक्टर, कोई सिंगर, कोई डायरेक्टर, कोई भी आइडल हो सकता है, तो उसी तरह की फिर उसकी रुचि हो जाएगी। अब स्कूल करिकुलम, जो स्कूल का पाठ्यक्रम होता है, ये भी असर डालता है। स्कूल का पाठ्यक्रम भी बच्चों की रुचियों को प्रभावित करते हैं। कई पाठ्यक्रमों में सीखने में बच्चों बच्चे जो अपनी रुचि का प्रदर्शन, देखिए स्कूल का पाठ्यक्रम बिल्कुल, अब बच्चे कुछ बच्चे जो हैं मतलब उस करिकुलम में रुचि दिखाते हैं, कुछ नहीं दिखाते हैं। इसी कारण क्या होता है, बच्चे जो हैं जो ज़्यादा इंटेलिजेंट होते हैं वो करिकुलम देखकर भी उसको स्कूल ही छोड़ देते हैं, ये कहते हैं कि ये तो पुराना है।
मतलब करिकुलम ही छोड़ देते हैं। तो जो करिकुलम है वो भी असर डालता है रुचि के ऊपर। बच्चे के रुचि के हिसाब से जो है करिकुलम का निर्माण होना चाहिए। फिर व्यवसाय है, कई बार कोई विशेष व्यवसाय व्यक्ति की रुचि को प्रभावित कर जाता है। अधिकतर किशोर अवस्था में ऐसा होता है। इस अवस्था में व्यवसाय का चयन करना कठिन हो जाता है क्योंकि उसे अनुभव कम होते हैं। बच्चा मान लो, बच्चे को इलेवेंथ ट्वेल्थ के बाद क्या करना है, व्यवसाय का चयन करना, मतलब उसके बाद किस तरह की फील्ड में उसको जाना है, डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है या बिजनेसमैन बनना है, क्या करना है। तो वहाँ पर क्या होता है, बच्चे के पास इतना अनुभव होता नहीं है, तो वहाँ पर बच्चे जो हैं मतलब उनको दिक्कतें होती हैं। और व्यक्ति की व्यावसायिक रुचि उसके ज्ञान, दृष्टिकोण, मूल्य, शारीरिक आवश्यकताएं, वातावरण, इन सब पर क्या होती है, निर्भर होती है। तो व्यवसाय भी जो है असर डालता है। अब जिस तरह का हम काम करेंगे, हमारी रुचि जो है फिर बाद में उसी में रुचि हो जाती है। कई लड़कों और लड़कियों में व्यक्तिगत विशेषताओं के प्रति जागरूकता का अभाव, कम ज्ञान, सीमित अनुभव के कारण रुचियां अस्पष्ट होती हैं। अब कुछ लड़के लड़कियां हैं, उनमें उनका खुद का आप, आप देखेंगे उनके अंदर जागरूकता नहीं होती, कम ज्ञान होता है, अनुभव कम होते हैं, तो उनके कारण क्या है, उनकी रुचि, उनको पता ही नहीं होता हमारा interest क्या है, उनकी रुचियां जो है क्लियर नहीं होती। वास्तविक व्यावसायिक रुचियों के लिए व्यवसायों का ज्ञान आवश्यक है। विद्यार्थियों को स्वयं का स्पष्ट ज्ञान होना अति आवश्यक है ताकि रुचियों को उपलब्धियों से प्राप्त किया जा सके। अब बच्चे जो हैं उनको स्पष्ट ज्ञान होना चाहिए अपने खुद का, खुद का ज्ञान होगा तो फिर जो उनकी रुचियां हैं उनको वे जो हैं संबंधित कर सकते हैं, उनका पता लगा सकते हैं। तो इस वीडियो के अंदर हमने interest से संबंधित सारी चीज़ों के बारे में बात की, इसके Types देखे हैं, इसकी Characterstics देखे हैं, इसका Meaning, इसकी डेफिनेशंस। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। यदि ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट ज़रूर डालिएगा। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में जो बेल का आइकन है उसको भी दबा लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।